और देखते हैं ये इतने दिन खड़े होने के बाद भी स्टार्ट होती है नियोतिकर एक बारे में होगी गुड मॉर्निंग मकडो एक और दिन की सुरवात आप लोगों के साथ और टाइम जो है 6.45 हो गए है और अभी मैं जाना हूँ जिम लेकिन जिम से आने के बाद आज मेरे को लेने जाना है 13 परो मेक्स जो की मुझे बिल्कुल भी नहीं लेना है लेकिन मजबूरी में अब ले को मकडो कैसे हो आप सबाईयों के सब मेरी तरह बढ़ी होंगे मस्तोंगे स्वस्तोंगे खुश होंगे और यार खुशी रहने चाहिए कि खुश रहने से हैल ठीक रहती है स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल है कि फैसला लगके बैसला पर और सुबा सुबा ना यूट इतनी होने लगी है कि बाइक तो चलाने का मशनी नहीं कर रहा है तो और हगह से लग रहा है कार में ही आना पड़े गा ठंडि दिली में यही है जो गर्मी उती है वो एक्स्ट्ριम लेवल पर और ठंड होती है तो वह बहँद कर वाली होती है यह पुलिस वाले अंकल रोज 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 रोखेंगे क्या पता नहीं आज कल क्या है रोख के एंट्रियां रोज करते है और बाइक में एक यही प्रोब्लम है आपको नहीं हर मुसम जहलना पड़ता है गर्मी तो गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है राइडिंग गेर पैन के सर्दी तो सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है बारिस तो बारिस लगती है लेकिन मज़ा बाइक में आता है बाइक लवर है हम बाइक लवर गाड़ी में बहुत ज़्यादा कमफर्ट और बहुत ज़्यादा सुस्ती सी हो जाती है बाइक पे लेकिन एक्टिव सा और एनरजी से रहती है पता नहीं क्यों जब जब मैं बाइक चलाता हूँ एक एनरजी सी बनी रहती है और एक चीज और पूछनी थी यार रात को ना मैं 10-11 बज जाते हैं सब कुछ होते होते हैं फिर एडिटिंग में 2-5 गंटे लगते हैं जिसकी अजसे सुबह जल्दी उठानी जाता हूँ जल्दी उठकर थोड़ा रूटीन ठीक हो जब तक नेक्स टिप पर न जाये तो आप कमेंट्स करके ये बताओ अगर वीडियो नो की जगे 11 बजे तो ठीक टाइम रहेगा क्योंकि मुझे दो गंटे मिल जाएंगे फिर रात को मैं टाइम से सुजाओंगा सुबह अपना 8-9 बजे तक वरक आउट करके 9-11 भी एडिट करूँगा तो ग्यारा बजे वीडियो आ सुबह उटके आदी जब की आदी अब की इसलिए लेट हो गया और एकसाइज में भी मन नी करता यह भी नहीं कर रहा रहा है अज मनी नहीं कर रहा है सर्व जाना है फिर थक जाओगे फिर लेट आओगे फिर कल नी करोगे लेकिन जो सर्दी में वरकाउट कर ले ना उसको जाएगे जिसने सर्दी में एक्साइज कर लिए उसने तो फिर पूरा बोडी मिल्टर बनके लिख लेगा अब घर जाने से पहले मुझे सैनिटाइजर देना है तो उसकी शोप देखता हूँ सैनिटाइजर है सैनिटाइजर को आपने मामा के तो आज वीडियो कोल करा देंगे आपके ना वीडियो कॉल तो मैं रोजी कर दो चल मेरे साथ चल बाइक अंदर खड़ी कर वहां कौन से जो आ जाए दो तो आएंगी कम से कम एक छेरी और BMW खड़ी खड़ी अंदर जावा लेके गया था बार है जावा भी बार है आए बार है अचल बुलट निका लेंगे आज़ चल इन राया चल रहा है जाए बुलट के नाम से चल लेगा इसा बुलट प्यार यह न और बुलट चलाने को भी मिल जाती है बाकी चलाने के लिए नहीं बीदो आपको पता भी निये गाड़ी जावाई नहीं पार चलाने के है आजया आए इसाइकल खड़ी यह तन्य टायम से मंदाकर इसा lips कर रहा के चला मोहनी चलाता हूं ला मिया ही यह साइकल पूरानी होई पुरानी होगी मतलब भूत नहीं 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 ज़ाते हूं दखको लगसार यह दिखने में लगता है व्पको लग रहा हुवाई इतन वैसे मुझे इसकी वशिंग करानी है लेकिन अभी पहले आज फोन लेने जाएगे उसके बाद इसको कल पर सो में जब फिरी हो जाएगे जब वशिंग कराईगे दो बाइक हमारी इधर पार्क हैं और पापा से कह रहा हूँ कि बनवादो पार्किंग तो पापा कह रहे हैं जैसे बाइक ली है ऐसी पार्किंग बनवादो पार्किंग बनवादो पार्किंग दो इधर दो किदर हैं वई और दो किदर दो अलग अलग जगे खड़ी हो रही ह यह सबसे जादा दिनों से खड़ी है, इस वोगया, करीब करीब 4-5 महीन है ना, चलिए इसको स्टार्ट कर होती है यह नहीं होती, यह नहीं होगी मुझे लग रहा है, क्योंकि इसमें तो मुझे लगता है कि पैट्रोल भी ना उड़ जाता है, जब 2-3 महीने खड़ी रखो और मैंने काफी बार देखा, फुल टैंक रहा था और फिर बिल्कुल ज़ीर हो जाता है पैट्रोल, है, बहुत है, चो खेचले, पांच, शे, साथ, किकमार चेट्री डाउन हो जाएगी, कितनी बार, बीस बार, बीस बार करने के बाद इस्टार्ट, अब दोनों भाई घर क बार आ गई हैं, तो शाम को इससे जाऊंगा, और दूसरी जगह दो बाई खड़ी हैं, केटियम और अपनी वाइट टाइगर, तो वाइट टाइगर को शायद ले कर आ जाऊं, क्योंकि नेक्स टिप ना, उसी पर सोच रहा हूं, क्योंकि आज मैंने जो वीडियो अपलोड पर अपना मुबाइल लेना है, तो उसके लिए निकलते हैं, अभी टाइम हो गए है, चार बच कर, बीस मिनट ऊचुके है, हम सो के उटगे है, मम्मी की ना विहान से बात करा रहे है, मम्मी ने महंदी भी लगा लिया है, बाबू, विहान, विहान बाबू, कैसे हो आप, प पी, चलिए, आज चलाने वाले हैं, हम अपनी रानी को, और ये कितना बैंड होके खड़ी हो रहे है, इसके स्टेंड थोड़ा बैंड जाता हो गया, और इसमें सबसे अच्छा क्या लगता है, मुझे जो इसका गेर का लीवर है, अब भी कर सकते हैं, डाउन भी तो इसमें चलाओ, मुझे चलाओ, मुझे रोज चलाओ, लेकिन जो की पोसिबल नहीं है, और अभी मैं जा रहा हूँ, दूसरी बाइक चलाने, मतलब मेरे, दूसरी मतलब यहां से 8-10 किलो मेटर जगा, एक बाइक खड़ी हुई है, वो भी काफी टाइम से चली नहीं है, तो उसको ज आज बता चला, क्योंकि मैं जो खड़ा करता था ना इसको, तो जो इसका ओन ओफ है, वो बंद नहीं करता था, उसकी वज़े से पैट्रोल उड़ जाता था, लेकिन आज पापा ने बताया कि उसको ओफ करके खड़ा करेंगे, तो नहीं उड़ेगा, दूसरा हम इसका पता नहीं, सब बाइक चला भी पाएंगे या नहीं आज, और जी ऐस से चलाने के बाद ना, ये बाइक मुझे बहुत छोटी लगती, मैं वाइट टाइगर चलाता था, तो मुझे इससे मैं चलाने में बहुत मज़ा और ऐसे लगता था, बहुत बड़ी बाइक चला रहा ह हूँ और उसके बाद दूसरी बाइक पर आपको मिलता हूँ, एक तो सब बाइक चलाने के लिए ना, कैमरे के एंगल भी चेंज करने पड़ते हैं, क्योंकि ये बैंड हो के चला रहा हूँ, वो सीधा, सब अलग अलग तरीके से चलती है, सब का स्टाइल चलाने का अलग अ लेकिन सबसे जादा जो मुझे अनकमफिटेबल लगती है, यह बाइक लगती है, यह चार से पांच किलो मिटर चला सकता हूँ, मैं इससे जादा इससे चला ही नहीं सकता, हाथ में पेन होने लगता है, लेकिन काफी दिन से चली नहीं हैं, तो थोड़ा चला लेते हैं, और इसके बाद चलेंगे हम अपनी वाइट टाइगर को लेने, उसको घर ही ले जाएंगे शायद क्योंकि सोच रहा हूँ, एक दो दिन में ट्रिप उसी पर लगा हूँ, और रानी में एक जो मुझे सबसे बड़ी कमी लगती है वो लगती है जो फ्यूल पॉइंट जैसे, इसमे बताता ही नहीं, तो confusion हो जाती है नहीं और इस चक्कर में मेरे को दो-तीन बार उसमें धक्के भी मारने पड़े हैं बैक टू होम और केटियम को चलाते चलाते थोड़ा टाइम लग गया और फिर एक दो मेरे काम करने लगा तो जो अपनी वाइट टाइगर है उसका नमबर नहीं आया लेकिन हमने आते आते सोच लिया, डिसीजन ले लिया कि वाइट टाइगर पर हम एक लोंग राइड करें आपके कमेंट्स आये, उनी से ही मैंने सोचा कि मैं वहाँ जाओंगा, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नया लेकर, साथ नई वीडियो वो ही हो जिसमें हम अपनी वाइट टाइगर पर लोंग राइड पर जा रहे हूँ, तो चलिए इस वीडियो को पर एंट करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नया लेकर, जब तक के लिए बाइट टाटा, सी यू, और चैनल पर नई हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लो